कोरोना की दूसरी लहर में अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरह की पावंदियां लगी हुई हैं ऐसे में कहीं शादी समारों पर बैन हैं तो कहीं शादी में केवल 20 लोगों के शामिल होने की पावंदी है कोरोना के इस स्थिती में कई लोग तो शादी बहुत ही सादगी से कर रहे हैं लेकिन कुछ लोगों की शादी देखकर आपके खोश उड़ जाएंगे दरसल एक कपल ने सोचा कि देश में तो लॉकडाउन लगा हुआ है तो क्यों ना हम आस्मान में ही शादी कर ले जी हाँ तमिल्नाडू के मदुरे में एक जोड़े ने आसमान की उचाईयों के बीच फ्लाइट के अंदर शादी रचाई है जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर काफी वारल हो रहा है फ्लाइट में 161 प्रिश्टदार मौजूद थे जोड़े का दावा है कि सबकी कोरोना रिपोर्ट नेगटिव थी लेकिन इस शादी पर अब डीजी सी ए की नज़र टेडी हो गई है नागरे कोडियन महाने देशाले ने इस शादी पर संग्यान लेते हुए जाज शुरू कर दी है स्पाइस जेट और एयरक्राफ्ट प्रादिकरन से रिपोर्ट तलब की गई है कोरोना नियमों का पालन ना करने वालों के खिलाफ कारवाई के निर्देश भी दिये गए हैं दरसल वीडियो में देखा जा सकता है कि दुला और दुलन शादी के लिए पूरी तरह से तयार हैं दोनों पारंपर एक ट्रेस भी पहने हुए नज़र आ रहे हैं शादी की वीडियो रिकॉर्डिंग भी कराई जा रही है शादी के बाद विवान वापस मदूरे लोटाया शोशल मीडिया पर शादी की चर्चा हो रही है और ये वीडियो भी अब शोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है हाला कि अब भले ही कारवाई को लेकिन इस जोड़े ने अपनी शादी को जरूर यादगार बना लिया है ब्योरो रिपोर्ट न्यूस वालिटिया